Hello everyone, wisdom of planets के आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज जिस प्लैनेटरी अलाइनमेंट की हम लोग बात करने वाले हैं वो शायद हम में से ज़्यादातर लोगों का अमंग द फेवरेट अलाइनमेंट्स होगा और उसका नाम है धन योग। जैसे कि नाम से भी पता चल रहा है कि ये वो योग है जो अगर आपके हॉरोस्कोप में है तो ये आपको रिच बनाता है, इट मेक्स यू वेल्दी, आपको धनवान बनाता है। और पैसे के बारे में हम सभी को पता है कि आज की डेट में बिना पैसे के we can not even imagine survival. Right from the very जो बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ, वहाँ से लेकर लग्जरीज तक हर चीज़ में पैसे की ज़रूरत है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या ये योग आपके चार्ट में है तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मेरा नाम है Vaibhav Bhardwaj. I am an astrologer, G I S certified gemologist and a computer engineer. And चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इस वीडियो को हम पांच पार्ट्स में डिवाइड करने वाले हैं। पहले पार्ट में हम ये देखेंगे कि धन योग एक्चुअली चार्ट में बनता कैसे है, वो क्या अलाइनमेंट्स हैं, जो वो क्या प्लानिटरी पोजीशंस हैं जो मिलके धन योग का क्रिएशन करते हैं। फिर सेकंड पार्ट में हम लोग लेंगे एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी का हॉरोस्कोप और जो प्रिंसिपल्स हमने फर्स्ट पार्ट में देखे थे, जो डिस्कस किए थे, उनको हम अप्लाई करेंगे उनके हॉरोस्कोप पे और फिर ये जानेंगे कि वो क्या अलाइनमेंट्स थे उनके चार्ट में जिन्होंने उन्हें बहुत वेल्दी बनाया। फिर हम लेंगे जो थर्ड पार्ट है उसमें एक सैम्पल हॉरोस्कोप लेंगे, ऐसी एक रैंडम सैम्पल हॉरोस्कोप, और वहाँ पे फिर डिस्कस करेंगे कि कैसे इंटरप्रिटेशन किया जाता है थोड़ा सा और डिटेल में धन योग का। जो फोर्थ पार्ट होगा उसमें हम ये देखेंगे कि मान लिया आपके जो फर्स्ट पार्ट में हमने जो डिस्कस की थी डेफिनेशंस, उसके हिसाब से मान लिया आपके चार्ट में धन योग बन तो रहा है, लेकिन उसका रिजल्ट आपको कब मिलना शुरू होगा। And the fifth part will be कि वो क्या फैक्टर्स हैं जो डिटरमिन करते हैं कि आपके वेल्थ योग की जो धन योग है उसकी स्ट्रेंथ कितनी है। जो एक लाख रुपए आपको मिले वही आपका धन योग हो गया। हो सकता है कि आपको एक करोड़ रुपए मिलने वाले हो या आप अरबपति बनने वाले हो। तो ऑल्दो जितने भी ये लोग हैं सबके चार्ट में आपको धन योग मिलेंगे यूजुअली, लेकिन उनकी स्ट्रेंथ अलग अलग होती है। तो वो क्या फैक्टर्स हैं जो इस चीज़ को निर्धारित करते हैं, डिटरमिन करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट पॉइंट से कि वो क्या अलाइनमेंट्स हैं जो धन योग को क्रिएट करते हैं। और आप चाहें तो साथ में अपना हॉरोस्कोप भी ओपन कर सकते हैं जिससे आप ये अलाइनमेंट्स साथ में ही चेक कर लें। तो इसमें मेनली आपको पांच हाउसेस का ख्याल रखना है। द फर्स्ट हाउस जो which signifies your physical body, जो आप हैं as a person. Then you have the second house. Second house wealth के टर्म्स में is the house of savings. जितना भी आपने फाइनेंशियली अर्न किया है उसमें से आप सेव करना कर पाते हैं। Then second house is also your family. Then the third house is the fifth house. Fifth house होता है आपका इंटेलिजेंस का। Then it denotes your children.
और intelligence children, then you have the speculative business. ये सारी चीज़ें डिनोट होती हैं फिफ्थ हाउस से। जो अगला हाउस है जो आपको ध्यान रखना है, that's the ninth house. Ninth house को भाग्य का हाउस माना जाता है, उसके अलावा रिलीजन का भी होता है। It's the house of long distance journeys as well. And जो पांचवा हाउस है जो आपको देखना है, that's the eleventh house. Eleventh house is the house of hopes and wishes और आपकी इनकमिंग गेन्स, जितना आप इनकम अर्न करते हैं वो सारी चीज़ें देखी जाती हैं इलेवेंथ हाउस से। इन पांचों वेल्थ हाउसेस में से अगर किसी का भी लॉर्ड दूसरे वेल्थ हाउस में बैठा हो तो ये एक धन योग बनाता है। जैसे अगर आपके फर्स्ट हाउस का लॉर्ड सेकंड हाउस में बैठ जाए या इलेवेंथ में बैठ जाए या नाइन्थ में या फिफ्थ में, so this is a Dhan yoga. ऐसे ही जो सेकंड सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं वो फर्स्ट, फिफ्थ, नाइन्थ या इलेवेंथ हाउस में बैठ जाएं तो वो भी एक धन योग है। ऐसे ही आप हर कॉम्बिनेशन को देख सकते हैं कि नाइन्थ हाउस के लॉर्ड किसी इन बचे हुए चारों हाउसेज में से किसी में प्लेस हो जाएं, that's again a Dhan yoga. In in fact ये जो पांचों हाउसेज हैं इसमें से अगर आप फर्स्ट हाउस को निकाल दें तो जो बाकी के चार हाउसेज हैं, second, fifth, ninth and eleventh, अगर इनके लॉर्ड्स अपने खुद के घर में भी आ जाएं, जैसे second lord in the second house, fifth lord in the fifth house, ninth lord in the ninth house और eleventh lord in the eleventh house, तो ये भी अपने आप में धन योग है। उसके अलावा अगर इन पांचों हाउसेस के जो लॉर्ड्स हैं, मतलब चाहे जैसे आप एग्जांपल ले लीजिए first and second house lord, वो कहीं पे कंजंक्शन में बैठ जाएं एक साथ। फॉर इंस्टेंस अगर first and second lord they are in the ninth house एक साथ बैठे हैं, तो ये टेक्निकली तीन धन योग होंगे। वो कैसे? पहली चीज़, जो first lord in the ninth house, ये एक धन योग हो गया। Second lord in the ninth house, ये दूसरा धन योग हो गया। और ये साथ में है दोनों प्लैनेट्स, मतलब फर्स्ट एंड सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं, ये थर्ड धन योग है। तो ऐसे करते करते you can have multiple Dhan yoga. तो ये जो हमने जो वेल्थ हाउसेस के लॉर्ड्स के कंजंक्शन की बात करी है, जो अपने आप में धन योग है, तो वैसे अगर ये जो वेल्थ हाउसेज हैं, ये जो पांचों हाउसेज हमने डिस्कस किए थे, इन्हीं में बनता है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर इनके बाहर भी ये कंजंक्शन बनता है, यानी कि जो first, second, fifth, ninth and eleventh house के जो लॉर्ड्स हैं वो अगर इन पांचों हाउसेस के बाहर भी कंजंक्शन में आ जाते हैं तो ये भी धन योग माना जाएगा। और उसके अलावा अगर इन हाउसेस के लॉर्ड्स आपस में दृष्टियां भी दे रहे हैं, fifth lord ninth house lord को दृष्टि दे रहे हैं और नाइन्थ लॉर्ड जो फिफ्थ हाउस लॉर्ड को दृष्टि दे रहे हैं, जो म्यूचुअल एस्पेक्ट होती है परस्पर दृष्टि, ये भी धन योग में काउंट होता है। तो पहले पार्ट में हमने डिस्कस किया कि धन योग का क्रिएशन चार्ट में कैसे देखते हैं, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि क्या आपके चार्ट में धन योग है। अब सेकंड पार्ट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही फेमस पर्सनालिटी का हॉरोस्कोप जो बहुत ही वेल्दी रहे हैं काफ़ी हम्बल बैकग्राउंड से थे वो, उनके जो फादर हैं वो एक गांव में टीचर थे, प्लस इनके पास कोई एंसेस्ट्रल वेल्थ भी नहीं थी। तो कैसे वो बिल्कुल एक बेसिक लेवल से इतनी ऊंचाइयों पर पहुंच पाए इन टर्म्स ऑफ वेल्थ, ये हम उनके हॉरोस्कोप से देखेंगे। जिनका हॉरोस्कोप हम डिस्कस करने वाले हैं वो है श्री धीरूभाई अंबानी। उनका चार्ट आप सामने देख सकते हैं। जो बर्थ डिटेल्स हैं मैंने इंटरनेट से लिए हैं, लेकिन वो रिलायबल हैं। एंड जो उनका लाइफ पैटर्न भी है प्लस जिस लेवल पे वो पहुँचे तो ये कहीं ना कहीं मैच भी करती है। यहाँ इनके चार्ट में आप देखना शुरू करिए और जो पार्ट वन में हमने सारी अलाइनमेंट्स डिस्कस किए थे, एक बार थोड़ा सा उनको रिकॉल करने की कोशिश कीजिएगा, या मैं बता देता हूँ आपको कि कौन से पांच हाउसेज हम लोग देखने वाले थे। First, second, fifth, ninth and eleventh. तो इन्हीं पे हम मेनली फोकस करेंगे इधर। तो धीरू भाई जी के चार्ट में अगर आप देखें, पहली चीज़ जो नाइन्थ हाउस के लॉर्ड हैं सन, वो है फर्स्ट हाउस में, which creates one wealth yoga, Dhan yoga. अब दूसरा dhan yoga, फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हैं उनके नाइन्थ हाउस में, तो यहाँ आप देख रहे हैं दो dhan yoga उनके चार्ट में है। लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई है, एक तीसरा और योग है, वो देखिए सेकंड हाउस के लॉर्ड जो शनि है वो सेकंड हाउस में ही प्लेस्ड हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि धीरू भाई जी के चार्ट में तीन तीन dhan yoga हैं और तीनों जो वेल्थ हाउसेज में वहीं पे बने हुए हैं। तो नो वंडर जो वेल्थ के पर्सपेक्टिव से उन्होंने बहुत ऊंचाई हासिल करी है अपने करियर में। सो, अभी तक हमने क्या डिस्कस किया, पहली चीज़ कि dhan yoga बनता कैसे है चार्ट में, और सेकंड पार्ट में एक फेमस पर्सनालिटी के चार्ट पे वो प्रिंसिपल्स अप्लाई करके देखे कि कितने अच्छे से अप्लाई हो रहे हैं। अब थर्ड पार्ट में हम क्या बात करने वाले हैं कि मान लिया आपके हॉरोस्कोप में dhan yoga तो बन रहा है, लेकिन वो dhan yoga आपको किस तरीके से पैसा देने वाला है। क्या वो धीरे धीरे करते करते आप अपनी मेहनत से हासिल करेंगे वो धन, या आपको एकदम से मिलने वाला है किसी तरीके से, जैसे जैसे कोई इनहेरिटेंस के थ्रू मिल गया, या कोई लॉटरी लग गई, या कोई गोल्डन अपॉर्चुनिटी आ गई आपके सामने जिसके थ्रू आपने वो वेल्थ अर्न करी, वो क्या तरीका है। इसके लिए एक सैम्पल हॉरोस्कोप हम यहाँ पे लेंगे। ये किसी पर्सन का नहीं है, लेकिन केवल आपको समझाने के लिए मैं आपके सामने ये दिखा रहा हूँ, जिससे आप ये देखें कि किस तरीके से हम देखते हैं कहाँ से वेल्थ आने वाली है। यहाँ आपके सामने एक जेमिनाई असेंडेंट का चार्ट है। इसे आप असेंडेंट को इग्नोर भी कर सकते हैं एक बार को, कोई भी असेंडेंट हो सेम प्रिंसिपल अप्लाई होगा इसमें। यहाँ आप देख रहे हैं कि जो फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हैं वीनस, वो टेंथ हाउस में, फर्स्ट हाउस के लॉर्ड मर्करी भी टेंथ हाउस में। तो जैसा कि हमें पता है कि जो फर्स्ट एंड फिफ्थ हाउस हैं वो वेल्थ हाउसेस का ही पार्ट माने जाते हैं, और वो अगर कंजंक्शन में है तो इट क्रिएट्स अ dhan yoga, जो हमने पहले बात करी थी।
तो फर्स्ट हाउस क्या है? That's your that's you yourself. Fifth house जैसे कि आपको पता है आपकी इंटेलिजेंस है, एंड टेंथ हाउस जो है वो आपका कर्म भाव होता है, आपका करियर, आपका प्रोफेशन, जो भी आप काम करते हैं। तो ये इस चीज़ को दिखाता है कि आप अपनी इंटेलिजेंस के थ्रू काम करके वो पैसा कमाने वाले हैं। अब हो सकता है कुछ लोगों को ये लगे कि भाई इंटेलिजेंस लगाई है, काम किया है तो पैसा तो मिलना ही है, लेकिन ऐसा हर किसी के केस में सच नहीं होता। बहुत सारे लोग हैं जो बहुत इंटेलिजेंट हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन उनको धन नहीं मिलता। तो ये तो था हॉरोस्कोप का इंटरप्रिटेशन जो धन योग है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द असेंडेंट. अब यहीं अगर आप असेंडेंट को भी कंसिडर कर लें, जैसे ये जेमिनी असेंडेंट का चार्ट है, यहाँ पे fifth lord and first lord के कंजंक्शन की वजह से बना है। तो जो फिफ्थ लॉर्ड है वो कौन है? वीनस। और फर्स्ट लॉर्ड कौन है? मर्करी। तो मर्करी क्या डिनोट करते हैं? It denotes your speech and communication. और फिफ्थ लॉर्ड वीनस क्या डिनोट करते हैं? It signifies beauty, media, arts and females. तो ऐसे में ये भी दिखाता है कि इस टाइप का जो इंसान है, अगर वो जेमिनी असेंडेंट के चार्ट में हम ये अलाइनमेंट अलाइनमेंट लगा रहे हैं, तो इस टाइप का इंसान बहुत पैसा अर्न कर सकता है in the form of career through जो मीडिया, आर्ट्स और फीमेल्स का काफ़ी सपोर्ट रहता है इस टाइप के पर्सन को। और ये एक्टिंग में भी जा सकता है, जितनी शो टाइप की इंडस्ट्रीज़ होती हैं, चाहे फैशन इंडस्ट्री हो या कोई भी, इन सब तरीके से इस टाइप का जातक पैसे अर्न करता है। इस टाइप से उनका जो धन योग है वो एक्टिवेट होता है। अब हम लोग फोर्थ पार्ट पे आ जाते हैं कि जो धन योग आपके चार्ट में बना हुआ है वो आपको धन देगा कब? वो देगा आपको जो भी प्लैनेट धन योग बना रहा है या बना रहे हैं उनकी दशाओं में। जैसे मान लिया कि अगर जो मर्करी एंड वीनस का कोई कंजंक्शन है वो आपको, या परस्पर दृष्टि है, वो मिलके आपको धन योग का क्रिएशन कर रहे हैं चार्ट में, तो ये धन योग का रिजल्ट आपको तब मिलेगा जब मर्करी की महादशा एंड वीनस की अंतर्दशा चल रही होगी, या वाइस वर्सा, मतलब वीनस की महादशा एंड मर्करी की अंतर्दशा। तो दशाएं इज़ द टाइम जब वो आपको फ्रूट देना शुरू करता है। अब आ जाते हैं हम fifth and last part of the video कि जो भी धन योग आपके चार्ट में बना हुआ है वो आपको धन कितना देगा। Is it couple of lakhs, या आपको करोड़ों में ले जाएगा या अरबों में ले जाएगा? क्या फैक्टर्स हैं जो इस चीज़ को डिटरमिन करते हैं? तो सबसे पहले जितने ज़्यादा नंबर ऑफ धन योग आपके चार्ट में होंगे उतने ज़्यादा ब्राइट आपके वेल्थ प्रॉस्पेक्ट्स हैं। ठीक है, जैसे हमने धीरूभाई अंबानी जी के चार्ट में देखा था, उनके चार्ट में तीन तीन धन योग बने हुए थे।
सेकंड नंबर पे क्या आएगा कि वो किन हाउसेज में बने हुए हैं। जैसे हमने बात करी थी कि जो ये वेल्थ हाउसेज हैं इनके लॉर्ड्स कहीं भी कंजंक्शन में हो, फॉर एग्जांपल, वो धन योग माना ही जाता है। लेकिन अगर वो कंजंक्शन इन वेल्थ हाउसेज में ही हो, इन्हीं पांचों में, तो उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा मानी जाती है, उसका इफेक्ट ज़्यादा माना जाता है। और थर्ड थिंग, जो, जो प्लैनेट्स मिलके इसका अलाइनमेंट बना रहे हैं, धन योग बना रहे हैं, चाहे मिलके चाहे इंडिविजुअली भी, उनको कोई दोष नहीं लगा होना चाहिए। जैसे मान लिया कि जो जुपिटर एंड मून है वो किसी भी तरीके से, चाहे कंजंक्शन के थ्रू, चाहे दृष्टियों के थ्रू, या जो मून है वो जुपिटर के हाउस में बैठ गए या जुपिटर मून के हाउस में बैठ गए हों, किसी भी तरीके से अगर वो मिलके ये धन योग बना रहे हैं, लेकिन अगर इन दोनों में से कोई एक भी अफ्लिक्टेड है, जैसे मान ले गुरु को, गुरु चंडाल योग से पीड़ित हैं वो, और या चंद्रमा है उनको विष दोष लगा हुआ है, या ग्रहण दोष लगा हुआ है, तो ऐसे में ऑल्दो आपका धन योग बना हुआ है, लेकिन उसका उसका जो रिज़ल्ट है वो इतना अच्छा नहीं मिल पाएगा, वो रिलेटिवली कम होके रह जाएगा। तो दिस थिंग इज़ मतलब रिलेटिवली ऐसी है जो कि बेटर की जा सकती है। केवल जो दोष हैं उनको दूर करने के आपको उपाय करने हैं, और जो भी आपका योग बना हुआ है उसका पूरा पूरा फल आपको मिल जाता है ऐसे केस में। तो ये थे आज के हमारे पांचों पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन। सो अगर आपके चार्ट में धन योग बन रहा है एज पर जो भी हमारी बातें हुई हैं, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर नहीं भी बन रहा है तो इसमें कोई निराश होने वाली बात नहीं है, क्योंकि धन मिलने के लिए ज़रूरी नहीं है कि ये योग आपके चार्ट में बने ही बने। इसका मतलब क्या है कि अगर ये अलाइनमेंट बना हुआ है तो तो आपको धन मिलता ही है, लेकिन अगर अलाइनमेंट नहीं बना हुआ तो इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि धन ना मिले। कुछ प्लैनेट्स जैसे शनि हैं और राहु हैं और भी कुछ हैं प्लैनेट्स, वो उन अगर आपको वेल्थ देना चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि ये इन पांचों हाउसेज में हो या कोई कनेक्शन भी बैठता हो इन पांचों हाउसेज से। वो आपको outside of the wealth houses होके भी बहुत ज़्यादा वेल्थ दे सकते हैं। और कोई भी जो अच्छे एस्ट्रोलॉजर, कोई एबल एस्ट्रोलॉजर हैं, वो आपका चार्ट देख के ये चीज़ डिटर्मिन कर सकते हैं। सो, अगर आप हमसे कनेक्ट करना चाहते हैं फॉर consultation तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। आई होप आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। जल्दी ही मिलेंगे ऐसे एक इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए bye and thank you for watching.